आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं समांतर श्रेणी यानी Arithmetic Progression से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो कि आपके UP board and CBSE board दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। देखिए कौन कौन से क्वेश्चन है। The nth term of an AP is given by four minus का n plus fifteen and find the sum of twenty terms of this AP. यहाँ आपको nth term दिया हुआ है, तो nth term यानी कौन होता है, nth term A N होता है आपका। ए एन की वैल्यू कितना दिया हुआ, minus four n plus fifteen. और अगर बात करें find the sum of twenty terms of an AP, हमको कैलकुलेट क्या करना है, एस ट्वेंटी, हमको एस एन की वैल्यू कितने टर्म के लिए, ट्वेंटी टर्म के लिए चाहिए, क्या होगा हमारे पास यहाँ पे इस Arithmetic Progression का फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस पता नहीं है, यानी उसको सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, हमको कैलकुलेट करना पड़ेगा, तब जा करके हम पता करेंगे कि यहाँ पे एस ट्वेंटी की वैल्यू क्या होगी। ए एन तो हमको दिया गया है, ए एन के मदद से हम क्या कर सकते हैं, उस आप Arithmetic Progression को बना सकते हैं। तो चलिए सबसे पहला काम n is equal to one two three and so one, हम क्या करते हैं, वैल्यू को रख देते हैं। तो रखने से A one is equal to आपको मिलेगा minus four into one plus fifteen is equal to minus four plus fifteen is equal to क्या हो जाएगा, इलेवन हो जाएगा। ए टू को कैलकुलेट कर दीजिए, minus four into two plus fifteen is equal to minus eight plus fifteen is equal to ये क्या हो जाएगा, सेवन हो जाएगा। फिर अगर ए थ्री की बात कर लें तो minus four into three plus fifteen is equal to minus twelve plus fifteen is equal to कितना हो जाएगा, थ्री हो जाएगा। ठीक, और अगर आगे चले ए फोर को कैलकुलेट कर दे तो minus four into four plus fifteen is equal to minus sixteen plus fifteen is equal to हो जाएगा माइनस वन। अब हमारे पास Arithmetic Progression बन चुका है, A one A two A three इनको क्रम से लगा दीजिए, ए इलेवन हो गया, सेवन हो गया, थ्री हो गया, माइनस वन हो गया। इस तरीके से ये क्या हो जाएगा, Arithmetic Progression का ये first term, second term, third term, fourth term मिलता चला गया। हमको ए एन पता था, उसी के मदद से हमने इसको क्या कर दिया, कैलकुलेट कर दिया। अब यहाँ से ए इज इक्वल टू इलेवन है और डी इज इक्वल टू जब निकालेंगे सेवन माइनस इलेवन करेंगे, seven minus eleven is equal to कितना हो जाएगा, माइनस का फोर हो जाएगा। इस तरीके से हमको क्या पता चल गया, कॉमन डिफरेंस भी पता चल गया, ए भी पता चल गया। एस ट्वेंटी चाहिए तो यानी एन की वैल्यू हमारे पास कितना है, ट्वेंटी है। S twenty is equal to लिखेंगे तो ट्वेंटी, अच्छा एक बार फार्मूले को राइट करना ज़्यादा बेटर होता है। S N is equal to N by two और यहाँ two A plus N minus one into D हुआ करता है फार्मूला।
एन की वैल्यू अपने पास कितना है, ट्वेंटी है, टू तो रहेगा ही रहेगा, टू ए की वैल्यू कितना है भाई, इधर इलेवन है, प्लस एन की जगह पे ट्वेंटी रख दीजिए, ट्वेंटी माइनस वन, डी की जगह पर माइनस का फोर राइट कर दीजिए, ठीक। अब आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर सॉल्व करने के लिए इसको आप कैंसिल करेंगे तो कितना हो जाएगा, टेन हो जाएगा, और इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो ट्वेंटी टू हो जाएगा, ये कितना होगा, नाइनटीन हो जाएगा, इंटू माइनस का फोर हो जाएगा। अभी इसको और भी सिंप्लीफाई करना, यह हमारा क्या एस ट्वेंटी है, तो S twenty is equal to हम बना रहे हैं सारा वैल्यू। आगे देखें अगर तो यहाँ क्या लिख सकते हैं एस ट्वेंटी के लिए, S twenty is equal to हम लिख पाएंगे यहाँ से देखिए टेन, और ये क्या है twenty plus twenty two plus nineteen four जा कितना हो जाएगा आपका सेवेंटी सिक्स हो जाएगा माइनस का, तो इसको माइनस का बना दीजिए और ये हो जाएगा टेन, सिक्स माइनस टू हो जाएगा कितना फोर, सेवन माइनस टू हो जाएगा फाइव, ये माइनस का। अगर इसको आप डिवाइड करें, सॉरी मल्टीप्लाई करें तो कितना हो जाएगा ये आपका minus five hundred forty S twenty की वैल्यू। ये आपका यहाँ पे क्या होता है, सॉल्व होकर के आंसर आ जाता है, बिल्कुल एक अच्छा सा साफ सुथरा सा। अब अगर इसकी बात तो हमने कंप्लीट कर ली है, सेकंड क्वेश्चन की बात कर लें तो find the sum of first twenty five terms. हमको क्या करना है, ऐसे ही कितने टर्म्स की वैल्यू चाहिए, सम की वैल्यू चाहिए, ट्वेंटी फाइव टर्म्स की वैल्यू चाहिए। हमारे पास यहाँ क्या क्या इंफॉर्मेशन है, whose nth term is given by, उस Arithmetic Progression का हमको क्या दे दिया गया है, nth term दे दिया गया है, और पूछ लिया गया है यहाँ पर कि ट्वेंटी फाइव टर्म का सम वैल्यू क्या होगा। जिस तरीके से ये क्वेश्चन था बिल्कुल वैसे ही है, बस लिखने का तरीका थोड़ा सा क्वेश्चन का क्या है, अलग है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। यहाँ आपके पास फिर से ए एन की वैल्यू है, A N is equal to आप राइट कर लेंगे सेवन माइनस थ्री एन, और फिर आपको क्या चाहिए, find the sum of first twenty five terms, यानी एस ट्वेंटी फाइव आपको चाहिए कितना होगा। अब हमारे लिए यहाँ पर क्वेश्चन होता है कि क्या हम यहाँ पर फर्स्ट टर्म और कॉमन डिफरेंस हमको पता है, तो नहीं पता। सबसे पहला काम हम उसी के लिए करेंगे, यानी A N is equal to one two three and seven इस तरह वैल्यू रखेंगे। A one is equal to मिलेगा seven minus three into one is equal to कितना हो जाएगा, seven minus three is equal to four हो जाएगा। ए टू को अगर सॉल्व करें तो सेवन माइनस क्या चाहिए, थ्री इंटू टू हो जाएगा, तो ये seven minus six is equal to one. और ए थ्री की अगर वैल्यू की बात करें तो A seven minus three into three is equal to seven minus nine is equal to minus two. इस तरीके से हम क्या करेंगे, सारे वैल्यूज़ को कैलकुलेट करते हुए इनको क्रम से लगा देंगे। फोर वन, ये हो गया माइनस का टू एंड सो वन, ये आपका क्या Arithmetic Progression हो गया। इस Arithmetic Progression का फर्स्ट टर्म यानी ए इज इक्वल टू आपको पता है कितना है, फोर है। कॉमन डिफरेंस डी की बात करेंगे तो वन माइनस फोर की बात करेंगे तो one minus four is equal to minus का थ्री हो जाएगा। और यहाँ पर एस ट्वेंटी फाइव तो एन की वैल्यू आपको दिया गया है कितना, ट्वेंटी फाइव दिया गया है। S N is equal to formula N by two Two A plus N minus one into D हुआ करता है। इस तरीके से ये तो हो गया फार्मूला आपका। अब इस फार्मूले के आधार पे हमको कैलकुलेशन करना है। ये यस ट्वेंटी फाइव आप बना दीजिए, ये ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू हो गया और टू ए की वैल्यू आपके पास कितना है भाई, फोर है, देख लीजिए फोर हमने रख दिया, प्लस यहाँ पे twenty five minus one, D की वैल्यू देखेंगे तो माइनस का थ्री है। चलिए इतना राइट कर दिया गया। ट्वेंटी फाइव अपॉइंट टू को ऐसे रहने दीजिए। यहाँ से क्या हो सकता है, ये हो जाएगा टू इंटू फोर को हम लिख दे रहे हैं एट, प्लस ये देखिए ट्वेंटी फोर हो जाएगा और इंटू माइनस का थ्री है तो माइनस को यहाँ लिख देते हैं, थ्री को यहीं रहने देते हैं। अभी देखिए एट कॉमन हो जा रहा है तो एट को हमने कॉमन कर लिया, twenty five upon two, eight को कॉमन कर लिया तो एट आ गया बाहर और यहाँ बचा वन माइनस एट थ्री या ट्वेंटी फोर होता, थ्री इंटू थ्री ऐसे रह जाएगा। तो एट को कैंसिल कर देंगे टू से तो फोर हो जाएगा, तो ट्वेंटी फाइव फोर या कितना हंड्रेड भी हो जाएगा और ये वन माइनस नाइन हो गया। इस तरीके से ये एट होगा माइनस का तो ये एट हंड्रेड हो जाएगा आपका यहाँ का क्या चीज़ सम वैल्यू। आंसर हो जाता है आपका सेकंड क्वेश्चन का। यानी फर्स्ट और सेकंड जो क्वेश्चन था बिल्कुल एक जैसा ही था। अब आज बात कर लें क्वेश्चन नंबर थर्ड का। इस तरीके का क्वेश्चन आपके एनसीईआरटी में कई सारा है, तो उसी में से कुछ क्वेश्चन को हमने ले लिया ताकि आप इस चीज़ को क्या कर सकें, समझ सकें अच्छे से और वहाँ के सारे क्वेश्चन को सॉल्व कर सकें। देखिए यहाँ एस एन की वैल्यू चाहिए, find N and S N, आपको नंबर ऑफ टर्म चाहिए और एस एन की वैल्यू चाहिए, एन वैल्यू का सम वैल्यू चाहिए, एन टर्म्स का सम वैल्यू चाहिए। यहाँ आपको क्या क्या दिया गया है, ए is equal to दिया गया है फाइव और क्या दिया गया, डी इज इक्वल टू आपको दिया गया थ्री और वहीं पे ए एन की वैल्यू एंथ टर्म का सम वैल्यू दिया गया कितना, फिफ्टी दिया हुआ है। आपको क्या क्या चाहिए यहाँ से, एन इज इक्वल टू नहीं पता है और S N is equal to भी नहीं पता है। तो इस तरीके से इनके लिए आप क्वेश्चन मार्क लगा देंगे। अब हमारे पास ए एन की वैल्यू कितना है फिफ्टी, हम एक फार्मूला जानते हैं A N is equal to A plus N minus one into D हुआ करता है। इसी फार्मूले के आधार पर हम कैलकुलेशन करेंगे। हमारे पास ए एन की वैल्यू कितना है फिफ्टी, हमने फिफ्टी रख दिया। ए की वैल्यू कितना है फाइव है, plus N minus one, D की वैल्यू कितना है थ्री है। फाइव को इधर भेज दीजिए, fifty minus five is equal to N minus one into कितना थ्री हो जाएगा। ये हो जाएगा forty five is equal to N minus one into three. जब n minus one is equal to लिखेंगे तो फोर्टी फाइव अपान क्या होगा, ये थ्री हो जाएगा और थ्री से कैंसिल करते हैं तो ये कितना हो जाएगा फिफ्टीन होगा और n minus one is equal to एक बार फिफ्टीन आप राइट करें, फिर एन इज इक्वल टू लिखेंगे तो fifteen plus one is equal to क्या हो जाएगा सिक्सटीन। आपका एन यहाँ पे कैलकुलेट होकर के आ जाता है। अब इसके बाद आपको क्या चाहिए, एस एन चाहिए। एस एन के लिए formula S N is equal to N by two और फिर क्या होता है two A plus N minus one into डी हुआ करता है। एन की वैल्यू आपके पास कितना है, सिक्सटीन है, रख दीजिए सिक्सटीन बाई टू हो गया। टू ए की वैल्यू कितना है आपके पास, फाइव है, ये भी रख दीजिए। एन की जगह पे हो गया सिक्सटीन माइनस वन और डी की वैल्यू कितना है, थ्री है, इसको राइट कर देते हैं, ठीक। अब ये इसको कैंसिल कर देंगे तो ये क्या हो गया, एट हो गया, एट और ये कितना हो जाता है, टेन हो जाता है, और प्लस ये देखिए हो जाएगा कितना, फिफ्टीन इंटू थ्री हो जाएगा। एट को ऐसे ही रहने देते हैं हम, यहाँ से क्या कर सकते हैं, कुछ नहीं तो ऐसे ही रहने दें। टेन प्लस ये कितना हो जाएगा, फोर्टी फाइव और प्लस का टेन तो एट इंटू ये हो जाएगा कितना, फिफ्टी फाइव। मल्टीप्लाई कर दीजिएगा फाइव एट फाइव जब कितना हो जाता है आपका, फोर्टी हो जाता है, ठीक है। एट फाइव जब फोर्टी और फिर प्लस का फोर ऐड हो गया तो फोर्टी फोर, यानी आपका फोर हंड्रेड फोर्टी यहाँ पे क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। इस तरीके से ये भी क्वेश्चन आपका क्या हो गया, कंप्लीट हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है find N and A N. आपको यहाँ पे प्राप्त करना है क्या चीज़, नंबर ऑफ टर्म को भी और उसी के साथ साथ यहाँ पे आपका nth term भी फाइंड आउट करना और उसके लिए क्या क्या गिवन है वो देख लीजिए। फर्स्ट टर्म आपको दिया हुआ है, यहाँ ए इक्वल टू टू दिया हुआ है, कॉमन डिफरेंस भी दिया गया और एस एन भी दिया हुआ है। तो चलिए सबसे पहले हमने एस एन को लिख दिया कितना है, नाइन्टी है। ए इक्वल टू लिख दिया कितना है, टू है। डी इक्वल टू लिख दिया कितना है, एट है, ठीक। आपको कैलकुलेट क्या करना है, नंबर ऑफ टर्म नहीं पता है, चलिए इसके लिए क्वेश्चन मार्क और उसी के साथ साथ A N is equal to भी नहीं पता, उसके लिए भी क्वेश्चन मार्क। तो सबसे पहला काम हमारे पास एस एन है, तो एस एन का जो फार्मूला होता है उस फार्मूले को अप्लाई करने के लिए S N is equal to एक बार लिखना तो पड़ेगा एन बाई टू और क्या हो जाएगा two A plus N minus one into D हुआ करता है। एस एन की जगह नाइन्टी रख दीजिए आप, एन नहीं पता है तो एन बाई टू ही रहने दीजिए। टू ए की वैल्यू आपके पास कितना है, टू है, एन नहीं पता, N minus one into D की वैल्यू पता है कितना है, एट है। अभी क्या हो सकता है, टू को इधर भेज दें, नहीं टू को यहीं कैंसिल कर देते हैं, तो ये हो जाएगा एन बाई टू। यहाँ से देखिए एट में टू और यहाँ से टू कॉमन हो जाता है तो कॉमन कर लीजिए, यहाँ एक टू बचा रह जाएगा और ये एन माइनस वन और एट की जगह क्या हो गया अभी फोर हो गया, क्योंकि हमने क्या कर लिया पूरे में से यहाँ प्लस से एक पार्ट आपका ये पार्ट ये है, इन दोनों में से टू को कॉमन कर लिया, वो बाहर आ गया, इस टू से टू ये कैंसिल हो जाएगा, तो ninety is equal to N और यहाँ क्या हो गया ये टू प्लस इसको मल्टीप्लाई कर दीजिए फोर एन माइनस फोर, इसको भी सिंप्लीफाई कर दीजिए ninety is equal to N, ये हो जाएगा फोर एन माइनस का टू हो जाएगा। अभी इतना हो जाने के बाद से हम क्या करेंगे, एन को अंदर मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, तो हो जाएगा ये ninety is equal to four N square minus two N. अभी क्या करते हैं, नाइन्टी को ट्रांसफर कर देते हैं, four N square minus two N minus ninety is equal to zero, ये आ जाएगा आर एच एस में, तो इस तरीके से इसको लिख दिया जाएगा।
देखा जाए तो सब के सब टू से क्या हो रहा है, डिवाइड हो रहा है, तो एक बार इसको डिवाइड करके छोटा कर दिया जाए, होगा ये two n square minus n minus का ये कितना forty five is equal to zero. अभी क्या करना है, यहाँ से टू को नाइन्टी के फोर्टी फाइव के साथ मल्टीप्लाई करना है, ये फैक्टराइज करना है। ये आपका एन में क्या है, एक क्वाड्रेटिक इक्वेशन बन गया है। इस क्वाड्रेटिक इक्वेशन को सॉल्व इस तरीके से किया जाए ताकि यहाँ सब्ट्रैक्ट कर देने से क्या मिले, वन मिले, तो टू का फोर्टी फाइव में आप क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे। तो टू का फोर्टी फाइव में मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा। नाइन्टी का फैक्टर बनाइए, हो गया फोर्टी फाइव, और ये कितना हो जाएगा, थ्री से कैंसिल करेंगे तो ये फिफ्टीन हो जाएगा, फिर से थ्री से कैंसिल करेंगे तो फाइव हो जाएगा, और फिर से फाइव से कैंसिल करेंगे तो वन हो जाएगा। देखा जाए ये कितना है आपका, थ्री थ्री जा नाइन, टू फाइव जा टेन, तो टेन इंटू नाइन आपका कितना हो जाएगा, नाइन्टी हो जाएगा, और सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा। तो इसी के लिए इसको सिंप्लीफाई करना है, तो लिखिएगा two n square minus ten minus का यहाँ पे nine n minus forty five is equal to zero. तो हो गया ये two n square minus ten n plus का nine n minus forty five is equal to zero. इतना काम हो जाने के बाद से आप देखेंगे यहाँ से क्या कॉमन है, टू एन कॉमन है, तो हमने टू एन को कॉमन कर लिया तो एन माइनस फाइव हो जाएगा, क्योंकि टू से टेन को डिवाइड करेंगे तो मिलेगा फाइव। और यहाँ से देखिएगा क्या कॉमन है, नाइन कॉमन है, तो एन माइनस फाइव हो जाएगा यहाँ से इज इक्वल टू जीरो. तो ओवरऑल देखेंगे तो एन माइनस फाइव कॉमन है और फिर क्या है, टू एन प्लस का nine is equal to zero. यहाँ से आपको एन इज इक्वल टू मिलेगा क्या चीज़, फाइव। यही आपका यहाँ का एक आंसर हो जाएगा। दूसरा जो एन आएगा यहाँ से निकल के वो क्या आएगा, नेगेटिव में, जो कि वो क्या है, सही बिल्कुल भी नहीं है। इस तरीके से आपके पास यहाँ पे और एक क्वेश्चन है, क्या है, ए एन कैलकुलेट करना है। तो ए एन के लिए आपके पास एन तो पता चल चुका है, A N is equal to क्या होता है फार्मूला, आप ये जानते होंगे a plus n minus one into d हुआ करता है। फर्स्ट टर्म आपके पास क्या है, टू है, हमने टू लिख दिया, प्लस एन की जगह पर आप देखें एन तो आप जान चुके हैं कितना है, यहाँ पे फाइव है, तो लिख दीजिएगा ए फाइव, तो ये फाइव माइनस वन, और डी की जगह पर क्या रखेंगे, एट रखेंगे, तो two plus four into eight हो जाएगा, और ये टू प्लस थर्टी टू हो जाएगा, और ये पूरा पूरा थर्टी फोर आपका यहाँ पर आंसर हो जाएगा ए फाइव। असल में उसको ए एन तो चाहिए था, ए एन का अगर आप चाहें केवल ए एन निकालने, ये तो हमने एन की वैल्यू निकालने के बाद से कैलकुलेट किया, सिर्फ ए एन आपको अगर चाहिए तो बहुत ही सिंपल तरीके से a plus n minus one into d, ये भी एक काम कर सकते हैं। ए की वैल्यू आपके पास कितना है, टू है, ठीक है, एन माइनस वन नहीं पता हमको, यहाँ पे डी हमारे पास कितना है, एट है, वो भी रख दीजिए, तो हो जाएगा two plus eight n minus eight, तो हो जाएगा एट एन माइनस का सिक्स, ये आपका क्या हो जाएगा, केवल और केवल nth term हो जाएगा एन के फॉर्म में। तो इस तरीके से आपका ये फोर्थ क्वेश्चन भी क्या हो जाता है, सिंप्लीफाई हो जाता है। बचता है फिफ्थ क्वेश्चन, वो भी इसी तरीके से कुछ हद तक है। वहाँ क्या दिया है, ए एन एस एन दिया हुआ आपको जो three n square plus five n, then find the value of d, यानी आपको यहाँ पे एस एन की वैल्यू दे रखा है और वहाँ से सीधे सीधे आपसे पूछ लिया है कि इस Arithmetic Progression का कॉमन डिफरेंस क्या होगा। इसका तो एक ट्रिक होता है सॉल्व करने का, उस ट्रिक से भी बताएंगे और जो एक सॉल्व करने का तरीका होता है उससे भी बताएंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले S N is equal to लिख देते हैं हम, क्या होगा ये three n square plus five n. आपको बता दें ट्रिक की बात तो S N is equal to कभी भी आपको लिखा हो a n square plus b n plus c के फॉर्म में, आपको हमेशा एस एन जो दिया जाएगा वो एन के टू पावर के फॉर्म में रहेगा। मतलब एन की जो पावर होगी, जो डिग्री होगी, आप देखेंगे हमेशा टू रहेगा। वो हमेशा ये नियम है। एस एन की वैल्यू आपको इस फॉर्म में मिलेगा और ए एन की वैल्यू आपको मिलेगा किस फॉर्म में वो भी बता देते हैं। A n is equal to आपको मिलेगा ए एन प्लस बी के फॉर्म में। इस तरीके से आपका जो nth term का फॉर्म मिलता है वो ए एन प्लस बी के फॉर्म में, ठीक, और दूसरा एस एन की जो फॉर्म मिलता है वो जनरल फॉर्म वो इस तरीके से मिलता है। तो यहाँ पे आपको अगर कॉमन डिफरेंस इससे पूछ लिया जाता है तो इसका पावर टू और यहाँ का जो कोफिशिएंट होता है उसको एक साथ क्या कर दोगे, मल्टीप्लाई कर दोगे, वो कॉमन डिफरेंस हो जाएगा। देख सकते हैं आप यहाँ से थ्री का टू में मल्टीप्लाई हो जाएगा तो कितना आएगा, सिक्स आएगा कॉमन डिफरेंस, ठीक। तो बहुत आसान तरीके से बता सकते हैं, बट इसको हमको क्या करना है, कैलकुलेशन करके बताना है। हमारे पास एस एन की value three n square plus five n है। अगर सॉल्व करने की बात आ जाएगी तो एस एन के साथ साथ आप S n minus one calculate करेंगे, तो जहाँ जहाँ एन होगा वहाँ पर आप एन माइनस वन रख देंगे, ठीक। यानी आप क्या कर रहे हो, एन से एक स्टेप पहले वाला कैलकुलेशन कर रहे हो। तो एन से एक स्टेप पहले वाला कैलकुलेशन करते हैं ना, तो थ्री ये इसको होल स्क्वायर खोल दिया जाए, n square plus one minus two n और यहाँ पे फाइव एन माइनस फाइव हो जाएगा। क्या कर सकते हैं, मल्टीप्लाई कर सकते हैं, three n square plus three minus six n plus five n minus five हो जाएगा। थ्री एन स्क्वायर, ये देखिए दोनों सिंप्लीफाई हो जाता है तो माइनस एन हो जाएगा केवल, ठीक, और थ्री और यहाँ का माइनस फाइव कितना हो जाएगा, माइनस का टू हो जाएगा। S n minus one. Formula क्या होता है ए एन के लिए, अगर आपको एस एन दिया जाए और ए एन पूछ ले तो भी आप यही काम करोगे। A n is equal to formula होता है S n minus S n minus one, ठीक है। अगर सम ऑफ एन टर्म दिया हुआ और उसकी मदद से आपको क्या करना हो, उस Arithmetic Progression का nth term निकालना हो यानी एनवा पद निकालना हो, आप इसी फार्मूले का इस्तेमाल करेंगे, ठीक। यही वो फार्मूला है जिससे आप क्या कर सकते हैं, ए एन निकालेंगे। तो ए एन या एस एन की वैल्यू हमारे पास कितना है, चलिए रख देते हैं, three n square plus five n. S n minus one की वैल्यू कितना है, three n square minus n minus two.
तो हो जाएगा ये three n square plus five n minus three n square plus n और यहाँ प्लस का टू हो जाएगा। इससे देखिए ये कैंसिल हो गया, फाइव एन और ये एन कितना हो जाएगा, सिक्स एन हो जाएगा, ठीक है, और प्लस का ये टू हो गया, ये आपका ए एन हो जाता है। अब ए एन आपको अगर मिल गया, भी हमको कॉमन डिफरेंस चाहिए। आपको एक बात और बता दें, जब आप यहाँ पे ए एन लिखे थे, a n is equal to a n plus b, यहाँ पे जो एन का कोफिशिएंट हुआ करता है, एन का जो गुणांक होता है, वही कॉमन डिफरेंस होता है। यहाँ देखिए वो कॉमन डिफरेंस कितना है, सिक्स है, पर अभी भी हम इसको वहाँ से नहीं निकालना चाहते, इसको सॉल्व करके निकालना चाहते हैं। तो चलिए निकालते हैं। ए एन पता है हमको, अगर आप चाहें तो यहाँ पे एन की जगह पे क्या करते हैं, वो n is equal to one two and so one ऐसे वैल्यू रख देते हैं। ए वन निकालते हैं तो six into one plus two is equal to six plus two is equal to कितना, एट हो जाएगा। ए टू निकाल दीजिए, six into two plus two ये हो जाएगा twelve plus two is equal to कितना, फोर्टीन हो जाएगा। ए थ्री निकाल देते हैं तो six into three plus two is equal to eighteen plus two is equal to कितना, ट्वेंटी हो जाता है। ये हमने क्या किया, Arithmetic progression ही अब बना दिया। यहाँ से आप अगर Arithmetic progression को लिखना चाहें तो एट, फोर्टीन और क्या लिखेंगे, ट्वेंटी लिखेंगे एंड सो ऑन। आपको कॉमन डिफरेंस ना चाहिए तो डी इज इक्वल टू लिखेंगे तो फोर्टीन माइनस कितना, एट करना पड़ेगा, second term minus first term, तो ये कितना हो जाएगा, सिक्स हो जाएगा। देख लीजिए इस तरीके से भी आ जाए, नहीं तो आप सीधे वैल्यू बता सकते हैं यहाँ पर कि कॉमन डिफरेंस कितना है, थ्री इंटू टू को मल्टीप्लाई कर लेंगे, एस एन अगर दिया जाएगा तो इसको सीधे सीधे मल्टीप्लाई कर लेंगे तो पता चल जाएगा। और अगर आपको ए एन दिया हुआ है तो ए एन के केस में जो एन का गुणांक रहता है वही क्या होगा, वहाँ का कॉमन डिफरेंस होगा या समांतर, सॉरी समांतर वो अंतर होता है या सर्वांतर होता है। तो इस तरीके से क्या कर सकते हैं हम, इन पांचों क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से सॉल्व कर सकते हैं और इसकी मदद से और भी क्वेश्चन सॉल्व हो सकते हैं। ठीक है, तो मिलते हैं कुछ ऐसे ही नए वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त, बाय।